हेलो बच्चों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। आज हम वापस से आपके लिए hindi grammar में लेकर आए हैं टॉपिक avyay. तो हम avyay के बारे में जानेंगे, avyay क्या होता है, किसे कहते हैं avyay और इसके कितने भेद होते हैं। तो जिन शब्दों का रूप, लिंग, वचन, कारक, पुरुष, काल और वाच्य आदि के कारण नहीं बदलता उन्हें avyay कहते हैं और इन्हें अविकारी शब्द भी इन्हें कहते हैं। तो यानी कि अभी हमने देखा जिन शब्दों का रूप, लिंग, वचन, कारक, पुरुष, काल और वाच्य आदि के कारण नहीं बदलता उन्हें avyay कहते हैं। इन्हें अविकारी शब्द भी कहते हैं। जैसे हम उदाहरण के लिए देखते हैं, वृद्ध आदमी धीरे धीरे चलता है। तो देखिए यहाँ पे वृद्ध आदमी क्या है, पुल्लिंग है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्रिया के साथ में क्रिया बदल दी है, यानी कि पुल्लिंग के साथ में क्रिया बदल रही है, यानी कि वृद्ध आदमी धीरे धीरे चलता है। दूसरा एग्जाम्पल हम देखते हैं, वर्षा धीरे धीरे हो रही है। तो यहाँ पे क्रिया के साथ में धीरे धीरे हो रही है, तो इस तरह से ये बदल रहा है। तो avyay के हम प्रकार के बारे में जानेंगे। avyay के देखिए चार प्रकार होते हैं, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मय आदि बोधक। ये avyay के चार प्रकार होते हैं। इनको हम एक एक करके हम समझेंगे। क्रिया विशेषण देखते हैं, नाना जी अचानक चले गए। तो देखिए यहाँ पे नाना जी अचानक चले गए, तो चले गए क्या है, क्रिया है। और जो क्रिया से पहले जो शब्द है अचानक, ये क्या है, क्रिया विशेषण है। आओ यहाँ बैठो, तो यहाँ बैठो क्या है, क्रिया है, और क्रिया से पहले है क्रिया विशेषण, यानी यहाँ, तो ये है क्रिया विशेषण। अब देखिए क्रिया विशेषण के भी भेद होते हैं कितने, वो हम देखते हैं आगे। एक होता है रीतिवाचक क्रिया विशेषण, दूसरा होता है स्थानवाचक क्रिया विशेषण, तीसरा होता है कालवाचक क्रिया विशेषण और चौथा होता है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो हम इनको भी एक एक करके हम इनके बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले हम क्रिया विशेषण में रीतिवाचक क्रिया विशेषण के बारे में जानेंगे। तो जिस क्रिया विशेषण से क्रिया के होने की रीति यानी कि ढंग या तरीके तरीके का पता चलता है उसे रीति क्रिया रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे घोड़ा तेज दौड़ता है, तो दौड़ता है वो तो क्रिया है, लेकिन तेज दौड़ रहा है तो यहाँ पे जो तेज है वो रीतिवाचक क्रिया विशेषण है।
आगे हम देखते हैं इसका दूसरा भेद, स्थानवाचक क्रिया विशेषण। तो जिस क्रिया विशेषण शब्द के द्वारा क्रिया के होने के स्थान का बोध होता है उसे स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे उदाहरण देखते हैं हम, मेहमानों को भीतर बिठाइए। तो यहाँ पे बिठाइए तो क्रिया है, लेकिन बिठाइए यानी कि क्रिया से पहले क्या है, भीतर, यानी कि यहाँ पे क्रिया विशेषण है स्थान। तो ये है स्थानवाचक क्रिया विशेषण, यानी कि भीतर एक स्थान है, तो ये स्थानवाचक क्रिया विशेषण है, यानी मेहमानों को भीतर बिठाइए, ये उदाहरण स्थानवाचक क्रिया विशेषण का है। आगे तीसरा हम देखते हैं क्रिया विशेषण में कालवाचक क्रिया विशेषण। तो जिस क्रिया विशेषण शब्द से क्रिया के होने होने के समय के बारे में पता चलता है, यानी कि क्रिया के होने के समय के बारे में पता चल रहा है, अर्थात यह पता चल रहा है कि क्रिया कब हुई है, उसे कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे मेरे भैया कल आएँगे, तो आएँगे तो क्या है, क्रिया है, और कल यानी कि काल, काल का पता चल रहा है कि कल आएँगे, आने वाला कल। तो ये उदाहरण है मेरे भैया कल आएँगे, ये कालवाचक क्रिया विशेषण का उदाहरण है। इसमें काल का पता चल रहा है, यानी कि कल वो आने वाले हैं। आगे देखते हैं हम क्रिया विशेषण में परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। जिस क्रिया विशेषण शब्द से क्रिया के परिमाण अर्थात उसकी मात्रा का ज्ञान होता है, या इसे हम इस तरह से भी बोल सकते हैं कि जिस क्रिया विशेषण शब्द से यह पता चलता है कि काल कार्य कितना हुआ है, उस क्रिया विशेषण को परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। यानी कि कितना काम हुआ है उसकी मात्रा का ज्ञान होता है इसमें। जैसे हम देखते हैं कमला ने काम थोड़ा किया, तो देखिए यहाँ पे काम तो किया है, यानी कितना काम किया है, थोड़ा, यानी कि यहाँ पे मात्रा का ज्ञान हो रहा है, कार्य का कितना कार्य हुआ है वो हमें पता चल रहा है इसमें। तो ये परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है, यानी कमला ने काम थोड़ा किया, ये उदाहरण परिमाणवाचक क्रिया विशेषण का उदाहरण है। आगे देखते हैं हम संबंध बोधक। देखिए यहाँ पे चित्र में एक पहले चित्र में बताया है यात्री पेड़ के नीचे बैठा है, दूसरे चित्र में है घर के पास मंदिर है, तीसरे में है छत पर मोर बैठा है। तो यहाँ पे यात्री पेड़ के नीचे बैठा है, यानी कि के नीचे, यानी कि यात्री पेड़ के नीचे बैठा है। संबंध किससे है, पेड़ से है, क्योंकि वो पेड़ के नीचे बैठा है। घर के पास मंदिर है, के पास यानी घर, घर के पास मंदिर है, तो ये एक संबंध हो रहा है कि घर के पास में मंदिर है। छत पर मोर है बैठा है, यानी कि छत से संबंध है मोर का कि मोर छत पर बैठा है, तो ये संबंध बोधक शब्द हैं ये।
अब संबंध बोधक किसे कहते हैं, आइए वो हम देखते हैं। जो अव्यय शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के साथ आकर उनका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों के साथ में प्रकट करते हैं, उन्हें संबंध बोधक कहते हैं। विभक्त संबंध बोधक दो तरह के होते हैं, एक तो होता है विभक्ति के साथ में, दूसरा होता है विभक्ति के बिना। तो हम देखते हैं वहाँ पेड़ के पास कौन खड़ा है, यानी कि के, यहाँ पे विभक्ति का प्रयोग हो रहा है कि पेड़ के पास, यानी कि के विभक्ति, यानी कि ये उदाहरण विभक्ति के साथ खड़ा है, इसका उदाहरण है, यानी वहाँ पेड़ के पास कौन खड़ा है, तो ये विभक्ति के साथ प्रयोग किया गया है। दूसरा हम देखते हैं वहाँ कई महीनों तक रहा है, तो इसमें किसी भी विभक्ति का प्रयोग नहीं किया गया है। मैं वहाँ कई महीनों तक रहा, तो यहाँ पे कोई विभक्ति नहीं है, यानी कि ये उदाहरण विभक्ति के बिना प्रयोग में लिया गया है। अब संबंध बोधक के हम भेद के बारे में जानेंगे, तो एक एक करके हम इस, इसको पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे स्थानवाचक संबंध बोधक। जिन शब्द बोधक, जिन संबंध बोधक शब्दों से दो संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के स्थान या स्थिति के बारे में पता चलता है, उन्हें स्थानवाचक संबंध बोधक कहते हैं। जैसे यहाँ, वहाँ, के, निकट, के अंदर, के बाहर आदि। यानी जैसे हम उदाहरण की जैसे देखते हैं, बस्ती से दूर एक मंदिर है, यानी कि इसमें स्थिति के बारे में पता चल रहा है कि बस्ती से दूर एक मंदिर है, यानी कि दूर है, यानी कि स्थान का स्थान का पता चल रहा है कि वो दूर है। तो ये है एक स्थानवाचक संबंध बोधक। दूसरा देखते हैं हम कालवाचक संबंध बोधक। जिस संबंध बोधक से यह पता चलता है कि एक क्रिया दूसरी क्रिया के पहले के समय में हुई है या बाद के समय में हुई है, उसे कालवाचक संबंध बोधक कहते हैं। यानी कि इसमें ये पता चलता है कि क्रिया पहले हुई है या बाद में हुई है, तो इस तरह के संबंध बोधक को हम कालवाचक संबंध बोधक कहेंगे। जैसे के पश्चात, के उपरांत, से पहले, के बाद में आदि। जैसे उदाहरण देखते हैं हम, महेश के बाद सुरेश आया, तो यहाँ पे के बाद का प्रयोग हुआ है, यानी कि काल का प्रयोग हो रहा है कि के बाद में, महेश के बाद में सुरेश आया, यानी इसके बाद का प्रयोग हुआ है, बाद में आया, तो ये एक कालवाचक संबंध बोधक है। तीसरा हम देखेंगे साधनवाचक संबंध बोधक। संबंध बोधक से ये पता चलता है कि एक संज्ञा या सर्वनाम दूसरी संज्ञा के लिए साधन का कार्य कर रहा है, उसे साधनवाचक संबंध बोधक कहते हैं। जैसे के द्वारा, के मार्फत, के सहारे, के जरिए, के माध्यम से आदि।
जैसे डंडे के सहारे दादाजी चलते हैं, यानी कि एक संज्ञा दूसरी संज्ञा के साथ का कार्य का बोध हो रहा है इसमें, यानी कि डंडे के सहारे कौन चल रहा है, दादाजी चल रहे हैं, यानी कि साथ का बोध हो रहा है, डंडे के साथ दादाजी डंडे को पकड़ के चल रहे हैं, यानी कि उसके सहारे की उन्हें ज़रूरत है, सहारे से चल रहे हैं। तो यहाँ पे के सहारे जो है वो साधनवाचक साधनवाचक शब्द है। तो ये उदाहरण क्या हुआ, डंडे के सहारे दादाजी चलते हैं, तो ये एक साधनवाचक संबंध बोधक उदाहरण है। आगे देखिए चौथा है दिशावाचक संबंध बोधक। जिस संबंध बोधक द्वारा यह पता चलता है कि एक संज्ञा या सर्वनाम दूसरी संज्ञा या सर्वनाम के किस दिशा में है, उसे दिशावाचक संबंध बोधक कहते हैं। यानी कि इससे ये पता चलता है कि एक संज्ञा या सर्वनाम दूसरी संज्ञा सर्वनाम के किस दिशा में है, दिशा का पता चलता है इससे। जैसे कि आसपास, के सामने, की ओर, की तरफ आदि। देखिए यहाँ पे देखते हैं मंदिर के पीछे मेरा घर है, तो यहाँ पे दिशा क्या है, के पीछे, यानी कि मंदिर के पीछे मेरा घर है, तो यहाँ पे दिशा है के पीछे का प्रयोग हुआ है। तो ये एक दिशावाचक संबंध बोधक है, यानी मंदिर के पीछे मेरा घर है। पांचवा हम देखते हैं समतावाचक संबंध बोधक। जिस संबंध बोधक से यह पता चलता है कि एक संज्ञा या सर्वनाम को दूसरे संज्ञा या सर्वनाम के समान बताया जा रहा है, यानी कि दोनों को समान बताया जा रहा है, तो उसे हम समतावाचक संबंध बोधक कहते हैं। जैसे के समान, के बराबर, की तरह, की भांति आदि। तो यहाँ पे उदाहरण हम देखते हैं, प्राची प्रज्ञा की भांति बुद्धिमान है या बुद्धिमती है, यानी कि प्राची और प्रज्ञा दो लड़कियाँ हैं यहाँ पे कि इन, तो इनकी बुद्धि दोनों की की भांति बराबर है, यानी कि उनके बराबर का प्रयोग हुआ है की भांति। तो प्राची की बुद्धि प्रज्ञा के बराबर है, तो यानी कि दोनों बुद्धिमती है, दोनों बुद्धिमान है। छठा देखते हैं हम तुल तुलनावाचक संबंध बोधक। तो जिस संबंध बोधक से यह पता चलता है कि एक संज्ञा या सर्वनाम को दूसरी संज्ञा या सर्वनाम से अच्छा या खराब बताया जा रहा है, उसे तुलनावाचक संबंध बोधक कहते हैं। यानी कि उसकी तुलना की जाती है कि कौन सा अच्छा है और कौन सा बुरा है, जैसे की अपेक्षा के बजाय की तुलना में आदि। अब इसके हम वाक्य बनाकर हम देखते हैं, राजेश की अपेक्षा रमेश अच्छी बात करता है, यानी कि यहाँ पे अपेक्षा की बात की जा रही है, यानी कि राजेश रमेश, राजेश की अपेक्षा रमेश अच्छी बात करता है, यानी कि राजेश कम करता है, रमेश अच्छी तरह से बात करता है उसकी तुलना में, यानी कि उसकी तुलना की जा रही है बात की कि वो उससे अच्छा रमेश बात करता है, तो यहाँ पे तुलना की जा रही है, तो ये एक तुलनावाचक संबंध बोधक उदाहरण है।
सातवां हम देखते हैं संघवाचक संबंध बोधक। जिस संबंध बोधक से ये पता चलता है कि एक संज्ञा या सर्वनाम दूसरे संज्ञा या सर्वनाम के साथ कोई कार्य कर रहा है, उसे संघवाचक संबंध बोधक कहते हैं। यानी कि एक संज्ञा या सर्वनाम दूसरे संज्ञा या सर्वनाम के साथ में मिलकर कोई कार्य कर रहा है तो उसे संघवाचक संबंध बोधक कहते हैं। जैसे के साथ, के सहित, के समेत आदि। जैसे वाक्य बनाकर हम देखते हैं, बेटा अपने पिता के साथ बैठा है, तो यानी कि साथ में बैठा है, साथ कार्य हो रहा है कि वो साथ में बैठे हैं, तो बेटा अपने पिता के साथ बैठा है, तो ये एक संघवाचक संबंध बोधक उदाहरण है। आठवां हम देखते हैं पृथकतावाचक संबंध बोधक। यानी जिस संबंध बोधक से ये पता चलता है कि एक संज्ञा या सर्वनाम को दूसरी संज्ञा या सर्वनाम से दूर या अलग बताया जा रहा है, उसे पृथकतावाचक संबंध बोधक कहते हैं। यानी कि एक संज्ञा या सर्वनाम को दूसरी संज्ञा या सर्वनाम से अलग बताया जाता है, उसे पृथकतावाचक संबंध बोधक कहते हैं। पृथक यानी पता है आपको अलग होना, तो दूर बताया जाता है उसे पृथकतावाचक संबंध बोधक कहते हैं। जैसे से दूर, से अलग, से परे, से हटकर, से पृथक आदि, ये सब पृथकतावाचक संबंध बोधक के शब्द हैं। अब जैसे वाक्य बनाकर हम देखते हैं, अरे प्रमोद खंबे से दूर खड़े हो जाओ, तो यहाँ पे खंबे से दूर किया जा रहा है, तो ये एक पृथकतावाचक संबंध बोधक का उदाहरण है। नौवां हम देखते हैं विरोधवाचक संबंध बोधक। जिस संबंध बोधक से एक संज्ञा या सर्वनाम द्वारा दूसरे संज्ञा या सर्वनाम का विरोध करने का करने या स्वभाव का पता चलता है तो उसे विरोध विरोधवाचक संबंध बोधक कहते हैं। जैसे के विपरीत, होने के विपरीत, के प्रतिकूल, के खिलाफ आदि। जैसे मोहिनीश रजनीश के विपरीत स्वभाव का छात्र है, यानी कि विपरीत यानी बिल्कुल उल्टा, यानी कि मोहि, मोहिनीश रजनीश के विपरीत स्वभाव का छात्र है, तो ये एक विरोधावाचक संबंध बोधक का उदाहरण है। दसवां हम देखते हैं हेतुवाचक संबंध बोधक। जिस संबंध बोधक से संज्ञा या सर्वनाम द्वारा किए गए कार्य के हेतु यानी कि कारण का पता चलता है, उसे हेतुवाचक संबंध बोधक कहते हैं। जैसे हेतु, के हेतु, की खातिर, के कारण आदि ये शब्द हेतुवाचक संबंध बोधक के शब्द हैं। अब जैसे बच्चे के अच्छे भविष्य हेतु पिता दिन रात मेहनत करता है, तो हेतु यानी कि कारण, यानी कि बच्चे के अच्छे भविष्य के लिए ही पिता दिन रात मेहनत करते हैं, तो ये क्या है, एक हेतुवाचक संबंध बोधक है।
बच्चों तो ये हमने संबंध बोधक के बारे में हमने जाना और इसके भेद के बारे में जाना। अब हम आगे देखते हैं समुच्चय बोधक के बारे में देखते हैं। <clears throat> अपूर्व और अद्भुत पतंग उड़ाते हैं, यानी कि अपूर्व और अद्भुत पतंग उड़ाते हैं। मैं चाय या कॉफ़ी पीऊँगी। पिता की पिताजी बीमार हैं, इसलिए मैं डॉक्टर के पास जा रहा हूँ। जो शब्द दो शब्दों वाक्य के अंशों या उपवाक्यों को जोड़ते हैं उन्हें समुच्चय बोधक या योजक कहते हैं। यानी कि देखिए यहाँ उदाहरण में हमने पहले ही पढ़ लिया, अपूर्व और अद्भुत पतंग उड़ाते हैं, यानी कि यहाँ पे दो उपवाक्य है, एक अपूर्व और दूसरा है अद्भुत पतंग उड़ाते हैं। तो यहाँ पे जो इनको जोड़ते हैं तो वो क्या कहलाते हैं, एक समुच्चय बोधक यानी कि योजक होते हैं। यानी तो यहाँ पे योजक क्या है, और, यानी कि अपूर्व और अद्भुत पतंग उड़ाते हैं को जोड़ रहा है वो। मैं चाय या कॉफ़ी, तो चाय और कॉफ़ी को क्या जोड़ रहा है, योजक, यानी कि या। तो मैं चाय या कॉफ़ी पीऊँगी। पिताजी बीमार हैं इसलिए मैं डॉक्टर के पास जा रहा हूँ। तो पिताजी बीमार हैं, यह एक उपवाक्य है, और दूसरा है मैं डॉक्टर के पास जा रहा हूँ, तो ये भी एक उपवाक्य है। तो दोनों उपवाक्यों को एक योजक जोड़ रहा है, इसलिए तो ये एक समुच्चय बोधक शब्द है। समुच्चय बोधक कहलाते हैं जो शब्द दो उपवाक्यों या दो वाक्यों के अंश को जोड़ते हैं वो समुच्चय बोधक कहलाते हैं या योजक उन्हें कहते हैं। तो इनके भी दो भेद होते हैं, एक होता है समानाधिकरण समुच्चय बोधक और दूसरा होता है व्यधिकरण समुच्चय बोधक। तो आइए इनके बारे में भी हम एक एक करके जानते हैं। समुच्चय बोधक, समानाधिकरण समुच्चय बोधक, जो शब्द, जो समुच्चय बोधक शब्द समान शब्दों, वाक्य के अंशों तथा वाक्यों को जोड़ता है उसे समानाधिकरण समुच्चय बोधक कहते हैं। यानी कि समान शब्द समान शब्दों और वाक्य के अंश और वाक्यों को जोड़ते हैं उन्हें समानाधिकरण समुच्चय बोधक कहते हैं। घर जाओ और खाना लाओ, तो देखिए यहाँ पे भी दो वाक्य के अंशों को जोड़ रहा है। और मुझे पत्रिका नहीं चाहिए बल्कि समाचार पत्र चाहिए, तो यहाँ पे जो बल्कि है यानी मुझे पत्रिका नहीं चाहिए, मुझे समाचार पत्र चाहिए, तो यहाँ पे बल्कि जो है एक योजक है, वो दो उपवाक्यों को जोड़ रहा है। समानाधिकरण समुच्चय बोधक शब्द कौन कौन से होते हैं? और, एवं, तथा, या, अथवा, अन्यथा, बल्कि, किंतु, परंतु, लेकिन, मगर, अतः, इसलिए, अतएव, फलतः तथा परिमाण स्वरूप आदि। ये सब क्या होते हैं? ये समानाधिकरण समुच्चय बोधक के शब्द हैं।
अब देखिए समानाधिकरण समुच्चय बोधक के भी चार भेद होते हैं। एक होता है संयोजक समुच्चय बोधक, दूसरा होता है विभाजक समुच्चय बोधक, तीसरा होता है विरोध समुच्चय, विरोध सूचक समुच्चय बोधक, चौथा होता है परिमाण सूचक समुच्चय बोधक। तो आइए इनको भी हम एक एक करके देखते हैं। संयोजक समुच्चय बोधक, जो समुच्चय बोधक दो शब्दों, वाक्यांशों अथवा वाक्यों को जोड़कर संयुक्त रूप से क्रिया के होने का ज्ञान कराते हैं, उन्हें संयोजक समुच्चय बोधक कहते हैं, जैसे और, एवं, तथा आदि। तो यहाँ पे हम वाक्य देखते हैं, रमा और विभा गाती है। तो यहाँ पे संयोजक क्या है? और, यानी कि रमा और विभा गाती है, तो ये एक संयोजक समुच्चय बोधक है। दूसरा हम देखते हैं विभाजक समुच्चय बोधक। जो समुच्चय बोधक दो शब्दों, दो वाक्यांशों या दो वाक्यों को जोड़कर उनमें से किसी एक को स्वीकार करने तथा दूसरे को जोड़ने का ज्ञान कराते हैं, उन्हें विभाजक समुच्चय बोधक कहते हैं, जैसे या, अथवा, अन्यथा आदि। आगे वाक्य बनाकर हम इसको देखते हैं। पिताजी या चाचा जी शहर जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए पिताजी या चाचा जी, यानी कि यहाँ पे कोई एक शहर जाएंगे, या तो पिताजी जाएंगे या चाचा जी जाएंगे, यानी कि यहाँ पे किसी एक वाक्य को जोड़ना है और एक को स्वीकार करना है और दूसरे का ज्ञान ज्ञान हो रहा है, यानी कि पिताजी या चाचा जी में से कोई एक शहर जाएगा। तो यहाँ पे ये समुच्चय बोधक, विभाजक समुच्चय बोधक का उदाहरण है। तीसरा हम देखते हैं विरोध सूचक समुच्चय बोधक। जिन शब्द समुच्चय बोधकों से दो शब्दों, वाक्यांशों या वाक्यों के मध्य विरोध प्रकट होता है, उन्हें विरोध सूचक समुच्चय बोधक कहते हैं, जैसे बल्कि, परंतु, लेकिन, मगर आदि। अब इसका हम वाक्य बनाकर हम देखते हैं, मामा जी नहीं बल्कि मामी आई है। तो यहाँ पे देखिए दो, हमने जैसे अभी परिभाषा में देखा, दो शब्दों और वाक्यांशों के वाक्यों के मध्य विरोध प्रकट हो रहा है, यानी कि मामा मामा जी नहीं बल्कि मामी आई है, यानी कि कोई एक आया है। तो ये एक विरोध सूचक समुच्चय बोधक का उदाहरण है। चौथा हम देखते हैं परिणाम सूचक समुच्चय बोधक। जिस समुच्चय बोधक से ये पता चलता है कि एक क्रिया के होने या न होने के कारण दूसरी क्रिया नहीं हुई, उसे परिणाम सूचक समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे वर्षा होने लगी इसलिए छात्र विद्यालय नहीं आए। तो यहाँ पे देखिए वर्षा होने लगी इसलिए, ये क्या है, एक सम, परिणाम सूचक समुच्चय बोधक है, यानी कि वर्षा होने लगी इसलिए छात्र विद्यालय नहीं आए, तो ये एक परिणाम सूचक समुच्चय बोधक है।
आगे देखिए समुच्चय बोधक में हम ख देखते हैं व्यधिकरण समुच्चय बोधक। जो समुच्चय बोधक किसी वाक्य के प्रधान उपवाक्य तथा आश्रित उपवाक्य को जोड़ते हैं उन्हें व्यधिकरण समुच्चय बोधक कहते हैं। यदि परिश्रम किया होता तो परीक्षा में अच्छे अंक आते। मुझे मालूम था कि वे आज नहीं आएँगे। यानी कि इसमें किसी वाक्य के प्रधान उपवाक्य को दूसरे पे आश्रित उपवाक्य को जोड़ते हैं, यानी कि उस पे आश्रित था, यानी कि यदि परिश्रम किया होता तो परीक्षा में अच्छे अंक आते। तो यहाँ पे तो क्या है, एक व्यधिकरण समुच्चय बोधक है। मुझे मालूम था कि वे आज नहीं आएँगे, तो यहाँ पे कि यानी कि मुझे मालूम था कि वे आज नहीं आएँगे, तो ये एक व्यधिकरण समुच्चय बोधक के उदाहरण हैं। अब देखिए व्यधिकरण समुच्चय बोधक शब्द के शब्द को हम देखते हैं कौन कौन से होते हैं वो देखेंगे। ताकि, क्योंकि, कि, चूंकि, इसलिए, यद्यपि, तथापि, जो तो, यदि तो, अर्थात, मानो, यानी आदि। तो ये शब्द क्या है, ये व्यधिकरण समुच्चय बोधक के शब्द हैं। अब देखिए समुच्चय बोधक में भी व्यधिकरण समुच्चय बोधक के हम प्रकार देखते हैं तो इसके भी चार प्रकार होते हैं। एक होता है कारण सूचक समुच्चय बोधक, दूसरा होता है संकेत सूचक समुच्चय बोधक, तीसरा होता है उद्देश्य सूचक समुच्चय बोधक, चौथा होता है स्वरूप सूचक समुच्चय बोधक। तो आइए इनको भी हम एक एक करके देखते हैं। जिस समुच्चय बोधक से पहले वाक्य की क्रिया के होने का कारण दूसरे वाक्य में मिलता हो उसे उसे कारण सूचक समुच्चय बोधक कहते हैं। यानी कि पहले वाक्य की क्रिया के होने के कारण दूसरे वाक्य में मिलता है उसे हम कारण सूचक समुच्चय बोधक कहते हैं। अब इसके शब्द कौन कौन से हैं? ताकि, क्योंकि, चूंकि, इसलिए आदि। ये शब्द कारण सूचक समुच्चय बोधक के शब्द हैं। अब इसमें हम वाक्य बनाकर देखते हैं। दूध ले आओ क्योंकि चाय बनानी है। अब देखिए चाय किससे बनेगी? दूध से ही बनेगी, यानी कि एक पहले वाक्य की क्रिया को दूसरे वाक्य में मिल मिल रही है, यानी कि चाय तो बनानी है लेकिन दूध ले आओ, तो यहाँ पे क्योंकि क्या है, एक कारण सूचक समुच्चय बोधक है। तो ये वाक्य दूध ले आओ क्योंकि चाय बनानी है, ये एक कारण सूचक समुच्चय बोधक शब्द है। दूसरा देखिए संकेत सूचक समुच्चय बोधक। जिस समुच्चय बोधक से एक वाक्य की क्रिया के होने या न होने के कारण का संकेत दूसरे वाक्य में मिलता है, यानी कि एक वाक्य की क्रिया के होना या नहीं होने का कारण दूसरे वाक्य में मिलता है, उसे संकेत सूचक समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे यद्यपि, तथापि, यदि, तो आदि। अब देखिए वाक्य देखते हैं हम, यदि परिश्रम करते तो अच्छे अंक आते। तो देखिए यहाँ पे यदि जो है तो अच्छे अंक आते, यानी कि अच्छे यदि परिश्रम करते तो अच्छे अंक आते। तो ये क्या है, एक संकेत मिल रहा है इसमें कि एक संकेत मिल रहा है कि परिश्रम करते तो अच्छे अंक आते। तो ये एक संकेत सूचक समुच्चय बोधक का उदाहरण है, यदि परिश्रम करते तो अच्छे अंक आते। तीसरा हम देखते हैं उद्देश्य सूचक समुच्चय बोधक। तो इसमें देखिए, जिस समुच्चय बोधक से एक वाक्य की क्रिया के उद्देश्य के दूसरे वाक्य में होने की सूचना मिलती है, यानी कि किसी समुच्चय बोधक में एक वाक्य की क्रिया के उद्देश्य के दूसरे वाक्य में होने की सूचना मिलती है, उसे उसे उद्देश्य सूचक समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे ताकि, जिससे कि, इसलिए कि आदि, ये शब्द उद्देश्य सूचक के शब्द हैं। शिखा ने छाता खरीदा ताकि बरसात में भीगे नहीं। अब देखिए यहाँ पे ताकि, ये है उद्देश्य समुच्चय सूचक के शब्द है, यानी कि शिखा ने छाता खरीदा ताकि बरसात में भीगे नहीं। तो ये क्या है, एक उद्देश्य सूचक समुच्चय बोधक है। चौथा हम देखते हैं स्वरूप सूचक समुच्चय बोधक। जो समुच्चय बोधक किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान आदि के बारे में समझाकर उसके स्वरूप की सूचना देता है तो उसे स्वरूप सूचक समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे अर्थात, मानो, कि, यानी आदि। ये शब्द क्या है, स्वरूप सूचक समुच्चय बोधक है। अब देखिए श्री समर भादुड़ी अर्थात एक निडर एवं साहसी प्राचार्य। तो यानी कि श्री समर भादुड़ी क्या है, अर्थात, यानी कि उसका मतलब है अर्थात एक निडर एवं साहसी प्राचार्य। तो ये एक स्वरूप सूचक समुच्चय बोधक का उदाहरण है। आगे देखिए विस्मयादि बोधक। आहा, गरम गरम जलेबियाँ, छी, इस पिल्ले को हटाओ यहाँ से, सावधान, आगे बढ़, आगे बहुत बड़ा गड्ढा है, जीते रहो, ईश्वर तुम्हें लंबी उम्र दे, हाय बेचारे का बेटा मर गया, अरे तुम मोटरसाइकिल चला लेते हो। तो बच्चों देखिए यहाँ पर आहा शब्द किसका मतलब है, इसका मतलब है प्रसन्नता। छी शब्द का मतलब है घृणा से, सावधान शब्द से मतलब है खतरा, जीते रहो यानी कि आशीर्वाद, हाय शब्द है शोक, और अरे शब्द क्या है, एक आश्चर्य है। तो देखिए यहाँ पे जो है एक विस्मय का बोध कराने के कारण इन शब्दों को विस्मयादि बोधक शब्द कहते हैं। यानी कि यहाँ पर आहा, छी, सावधान, जीते रहो, हाय, अरे, ये शब्द क्या है, एक विस्मयादि बोधक शब्द है।
आगे देखते हैं हम, विस्मयादि बोधक में ही है, शाबाश, तुमने तो अपने कुल का नाम रोशन कर दिया। उफ, यहाँ कितनी घुटन है। खबरदार, आगे एक शब्द भी मत बोलना। आह, पता नहीं दांत का दर्द कब ठीक होगा। तो बच्चों देखिए यहाँ पे शाबाश यानी कि शब्द से है खुशी, उफ शब्द से है बेचैनी, खबरदार शब्द से है चेतावनी, आह शब्द से पीड़ा और कष्ट का पता चल रहा है। तो यहाँ पर देखिए जिन शब्दों द्वारा विस्मय यानी कि आश्चर्य, हर्ष, भय, शोक आदि भाव प्रकट होते हैं उन्हें विस्मय आदि बोधक शब्द कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे कुछ विकारी शब्दों का भी विस्मयादि बोधक के रूप में प्रयोग होता है। जैसे संज्ञा शब्द में देखते हैं, राम राम मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी। सर्वनाम में है, सर्वनाम शब्द में देखते हैं क्या मोहन प्रतियोगिता में प्रथम आया। विशेषण शब्द में देखते हैं, अच्छा तुमने सारा काम खत्म कर दिया। क्रिया शब्द में देखते हैं, आओ यहाँ बैठो। तो देखिए यहाँ पे आगे हम और विस्मयादि शब्द देखेंगे। विस्मय आदि बोधक शब्द देखते हैं, विस्मय आश्रय है, अरी, अरे आदि। अब प्रशंसा या हर्ष, इसका क्या विस्मयादि बोधक होगा? आहा, ओहो, वाह, शाबाश आदि। संबंध, संबोधन, संबोधन एक भाव है, तो यहाँ पे इसका शब्द क्या होगा? अजी, ओजी, अबे, ओए आदि। अब पीड़ा, शोक, लज्जा, यह भाव है, तो इसका शब्द क्या होगा? आह, ओ, उफ, हाय आदि। आगे देखिए चेतावनी, चेतावनी के शब्द होंगे सावधान, खबरदार आदि। क्रोध, क्रोध के शब्द हैं अरे, खामोश, चुप आदि। आशीर्वाद यानी कि जीते रहो, दीर्घायु हो, खुश रहो आदि। स्वीकृति, स्वीकृति एक भाव है और इसका शब्द क्या होगा? अच्छा, हाँ, ठीक है आदि। भय, बाप रे बाप, हाय, ओह आदि। घृणा, तिरस्कार यानी इसका शब्द होंगे छी, धिक, हट, चलो आदि। तो बच्चों हमने ये विस्मयादि बोधक भाव के विस्मयादि बोधक शब्द हमने देखे। आगे हम निपात देखते हैं। मैं भी पिताजी के साथ बाजार जाऊंगा। महात्मा गांधी ने जीवन भर सत्य बोला यानी कि जीवन भर। मेरे पास तो केवल दो सौ रुपये हैं, वह दस बजे तक लौट आएगा। तो यहाँ पर देखिए भी, भर, केवल, तक। ये शब्द क्या है? एक निपात है, यानी कि जो अव्यय शब्द किसी शब्द के साथ उसके अर्थ पर बल देता है उन्हें निपात कहते हैं। यानी कि जैसे हमने पहले उदाहरण में देखा, मैं भी पिताजी के साथ बाजार जाऊंगा, यानी कि वो भी जाना चाहता है। तो महात्मा गांधी जी ने जीवन भर सत्य बोला, यानी कि पूरे जीवन भर सत्य बोला। मेरे पास तो केवल दो सौ रुपये हैं, यानी कि इसके पास में केवल दो सौ रुपये ही हैं। वह दस बजे तक लौट आएगा, तो वह दस बजे तक ही लौटेगा। तो ये शब्द क्या है? एक निपात शब्द है जो हमने अभी देखा। आगे देखते हैं, निपात का स्थान परिवर्तित होने से उसके अर्थ में भी परिवर्तन हो जाता है। जैसे सेठ ने रमन को केवल दस रुपये दिए, सेठ ने केवल रमन को दस रुपये दिए। देखिए कुछ मुख्य निपात निम्नलिखित भी है होते हैं, तक, मात्र, केवल, भी, ही, तो। अब देखिए यहाँ पे सेठ ने रमन को केवल दस रुपये ही दिए और सेठ ने केवल रमन को, यानी कि सिर्फ रमन को ही दस रुपये दिए, यानी कि ये एक निपात है केवल। तो यहाँ पे दोनों का मतलब निकल रहा है कि केवल दस रुपये दिए रमन को और केवल रमन को ही दस रुपये दिए। तो आगे ये आगे दूसरे भी निपात होते हैं, ये होते हैं तक, मात्र, केवल, भी, ही, तो आदि। तो बच्चों हमने ये अव्यय के पूरा चैप्टर हमने क्लियर किया है, पूरे हमने सभी के भाग अलग-अलग हमने देखे हैं। तो आपको ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। आपको हम अगले आगे नए वीडियो में नए चैप्टर के साथ में मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।